Hey everyone, welcome back to my channel recipes at random. चलिए आज बना लेना, बाहर बहुत ठंड पड़ रही है और अंदर ये बन जाए बिल्कुल विंटर स्पेशल गर्मा गर्म मैगी, तो क्या बात है। मतलब मैगी की ना अपनी ही एक फ़ैन फॉलोइंग है, आप बिल्कुल कह नहीं सकते कि आपको मैगी पसंद नहीं है। ये वाली पर्टिकुलरली खूब सूपी सी, खूब सारी वेजिटेबल्स के साथ में बहुत मस्त बनती है, एक बार ट्राई करना। और मैंने कढ़ाई ले ली है एक बड़ी सी, उसमें डाल दिया है दो चम्मच ऑयल। आज मैं पूरा बड़ा वाला पैकेट बनाने वाली हूँ, जो चार वाला होता है ना पूरी फैमिली के लिए, तो बस मैंने वो ले लिया है। और खूब सारी सब्जियाँ मैंने चॉप कर ली हैं, जिसमें स्प्रिंग अनियन है, मटर है, गाजर है, पनीर भी लिया है मैंने, फिर मैंने ब्रोकली ली है। जो भी सीज़न में ठंडियों में बहुत सारी सब्जियाँ आती हैं, mushroom मैंने ले लिया है, और जो वो मोटी वाली हरी मिर्च आती है ना वो भी ले ली है। तो मतलब सारी सब्जियाँ मैंने ले लिया, खूब सारा गार्लिक भी ले लिया है। अगर आपको गार्लिक का फ्लेवर नहीं पसंद तो आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा लगता है, एक बार ज़रूर से ट्राई करना। तो मैंने सात आठ गार्लिक को ऐसे चॉप करके डाल दिया। उसके बाद इसमें सारी सब्जियाँ हम डालेंगे, मतलब जो जिनको कुक करने की हमें ज़्यादा ज़रूरत है उन सब्जियों को हम इसमें ऐड कर देंगे, जिसमें आपकी गाजर है, मोटी वाली मिर्च है, mushroom है, ब्रोकली है। मैंने इसमें शिमला मिर्च नहीं ऐड की क्योंकि मुझे पर्सनली शिमला मिर्च का टेस्ट इसमें नहीं पसंद, इसलिए अगर आप चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं। और मैंने मटर वगैरह सब कुछ डाल दिया है। बस इसे फटाफट से हमने कुक कर लेना है। अब कुक भी कैसे करोगे, बस सौटे कर लो, उसका मसाले डाल दो इसमें, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, करीब आधा आधा छोटा चम्मच, थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिया है। इसमें थोड़ा सा हम नमक भी ऐड करेंगे क्योंकि जो सैशे में नमक होता है ना मसालों के साथ में, तो वो इसमें थोड़ा सा कम पड़ता है क्योंकि हम थोड़ी सूपी बनाएंगे, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको नमक इसमें ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो एक पैकेट के लिए, मतलब एक पैकेट के लिए आप यूज़ करते हो करीब एक गिलास पानी, तो मैं चार वाला पैरे पैक यूज़ किया है, तो मैं चार से पाँच गिलास इसमें पानी मैंने यूज़ किया है क्योंकि मुझे थोड़ी सूपी मैगी चाहिए। तो बस पानी को बॉईल होने दो करीब पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में सब्जियां आपकी ऑलमोस्ट डन हो जाएंगी, मतलब अराउंड एट्टी परसेंट डन हो जाएंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो ऐसी बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए। और ये देखो, इसमें सैशे होते हैं ना मैगी के पैकेट में, वो निकाल करके आपने इसमें डाल देने हैं मसाले वाले, अच्छे से कर लो मिक्स। और देख लेते हैं हमारी सब्जियां ऑलमोस्ट ना कुक सी हो गई। सब्जियां जितनी मैंने डाली हैं वो बहुत ही जल्दी कुक हो जाती हैं। स्प्रिंग अनियन भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है अब। और फटाफट से सबसे पहले ब्रोकली को चेक कर लेते हैं क्योंकि ब्रोकली को ही और पाँच मिनट में ही सारी सब्जियां, mushroom, ब्रोकली सब जल्दी कुक हो जाते हैं। ये देखो हल्का सा सॉफ्ट हो गई ना, बस अब आपने इसमें मैगी डाल देनी है। तो मैगी के मैं सेंटर से ऐसे तोड़ करके डाल दे रही हूँ, आप चाहो तो पूरा का पूरा ऐसे डाल सकते हो अगर आपको लॉन्ग नूडल्स पसंद है। इस तरह से मैंने डाल दिया है और इसे हम कुक करेंगे करीब तीन से चार मिनट के लिए, जब तक मतलब जैसे आपको नूडल्स पसंद हो उस तरीके से। और इसको मैं कवर करके कुक करूँगी कि जिसमें जल्दी से हमारी ये मैगी फटाफट से जो है ना कुक हो जाए। तो बस इसमें कितना कम टाइम लगा, बस आपने थोड़ा सा टाइम लगाना है सब्जियों को चॉप करने में और हमारी मैगी बनकर बिल्कुल रेडी है। बस फटाफट से गैस बंद कर देंगे और डाल देंगे अपना पनीर। पनीर ध्यान रखना जब आप सर्व करने के टाइम ही अपने पनीर को इसमें ऐड करना, ठीक है।
और पनीर भी आप चाहो तो क्रम्बल करके ऐड कर सकते हो, चाहो तो पीसेस में ऐड कर सकते हो, चाहो तो बोल में ऐड कर लो। और फटाफट से सर्दियों में एक गर्मा गर्म मैगी बनाओ, खाओ, एंजॉय करो। मतलब आपको बहुत पसंद आएगी, मुझे तो पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा पसंद है, बिल्कुल धुआँ निकलती हुई सूप के साथ में बहुत यम लगती है और खूब सारी सब्जियों के साथ बनाना तो आपको इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। इसे बनाओ, खाओ, एंजॉय करो और फीडबैक में ज़रूर से शेयर करना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Though the recipe was very simple but फिर भी इसे बनाना, टेस्ट मुझसे ज़रूर से शेयर करना कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye.